अशोग भारती जी मैं आपसे एक सवाल करना चाह रहा था अभी मीडिया में एक आपने डिवेट की थी और वो डिवेट की थी देव की नंदन से जो की एक प्रोहित कहलाया जाता है हिंदू का एक साधू संत कहलाया जाता है उसके साथ आपकी डिवेट हुई ती और आपने उनको बड़ी अच्छी तरीकी से धोया था पतानी कौन कौन सा रिंसा मुन लगाया था तो धोया बहुत अच्छा था मेरा सवाल यह है उसमें कि वह जहां से आप इलेक्शन लड़ उसके बारे में आप क्या कहना चाहिए देखे मैं यह बताना चाहता हूं कि किस देश में देव की नंदन ठाकुर और ऐसे तमाम लोग जो खुद को सवर्णों का प्रतिनिधी मानते हैं उनको हम लोग यह समझाना चाहते हैं कि सदियों से जो अपमान वो करते चले आ रहे हैं अब उस अपमान का मुकावला सम्मान से होगा हमें तो यह पहले से पता था कि देव की नंदन ठाकुर जी भजन की इरतन करते करते राजनीती में जाने वाले हैं अब वो राजनीती में आ गए हैं तो राजनीती में वो जरह हम यह बता दें कि वो वसूद है कुट बात करेंगे या जो समण बंद उन्होंने किया था वो समण बंद की बात करेंगे अगर वो समण बंद वाले हैं, उनकी राजमीती समण बंद वालों की है तो उनमें इतनी तो शर्म होनी चाहिए कि SCST के घर पे जाकर वोट ना मांगे जिसका विरोध कर रहे थे अगर उसके घर जाकर वोट मांगना है तो उससे पहले उन्हें चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए अरे भाई जिनसे घंटा ढंग से नहीं बजाया जाता वोट कैसे मांगेगे जो काम उनको घंटा बजाना नहीं आता उनको अगर उनको कुछ आता था यह बताएं उनको कॉंग्रेस चुनाव लड़वा रही है या भारती जंता पार्टी चुनाव लड़वा रही है उसका नाम बता आपने बाप का नाम बता जिसने तेरी पार्टी बनवाई है इदर उधर की बात ना कर और टटी की ओड में शिकार मत खेलो अगर दलितों के साथ मुकावला करना है तो आमने सामने की लड़ाई है आप 10 फीसदी हो 3 फीसदी हमारे वाले जो दलाल है वो भी आपके साथ शाविल है 90 फीसदी अनुसुचित जाती, जन जाती पिछड़ी जातियां अल्व संक्यक है मद्यवर्देश में मद्यवर्देश में चुनाव साथ परतिशत सवन बनाम